देसी गल प्रियांका चोपरा और परदेसी बाबू निक जोनस की शादी को बस कुछ ही दिन बीते हैं दिल्ली और मुंबई में दोनों ने खुपसूरत सा रिसेप्शन भी रखा और अब शादी के बाद प्रियांका चोपरा ने अपने हवी के साथ कई सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की हैं और जो काफी जादा ही खुपसूरत और रोमैंटिक लग रही है लेकिन अगर आप स्टार हैं तो आपके चाहने वालों के साथ साथ आपके आलोचक भी कम नहीं होते और कुछ ऐसा ही PC को फेस करना पड़ा है दरसल इस बीच प्रियांका ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक फोटो पोस्ट की है तस्वीर में प्रियांका पती निक जोनस के साथ पोस्ट देती नजर आ रही है जिसको लेकर सोशल मीडिया पर प्रियांका को जादा ही ट्रोल हो गई है तस्वीर में प्रियांका निक की गोद में बैठी है लेकिन यूजर्स को ये तस्वीर कुछ खास पसंद नहीं आ रही है उन्होंने सोशल मीडिया पर प्रियांका को खूप सारा ट्रोल कर दिया है एक यूजर्स ने प्रियांका की इस तस्वीर पर कॉमेंन करते हुए लिखा बाबा राम देव कह कह कर ठक गए स्वदेशी अपनाओ लेकिन तुम तो विदेशी दुला उठा लाई भारत के लड़के क्या मर गए थे वहीं एक यूजर्स ने लिखा हम लोगों में क्या काटे लगे थे तो दूसरे यूजर्स ने लिखा तस्वीर में प्रियांका निक की मा लग रही है तुम लोगों का फेक प्यार बताओ तलाग कब होगा तो वहीं एक और यूजर ने लिखा है इंजन लड़के मर गये थे क्यों तुमने गोरे से शादी कर ली साथ ही एक यूजर ने ये भी लिखा है निक तुम्हारे सामने बच्चा लग रहा है इतने पर भी प्रियांका को ट्रोल करना बन नहीं हुआ है और भी कई यूजर से जिनोंने भद्धी भद्धी बाते लिखी है एक यूजर ने लिखा मैम आपने सिर्फ बच्चा पैदा करने के लिए शादी की है ना क्योंकि आपने ही तो कहा था दरसल प्रियांका चोपरा अपने फैमिनिस पर बोलती रहती है ऐसे में जब शादी के बाद प्रियांका ने सोशल मीडिया पर जब अपने सरनेम के साथ जोनस लगा दिया तो उन्हें खूप सारा ट्रोल किया गया था खेर प्रियांका चोपरा अपनी शादी शुदा जिन्दगी का हर लमहा इंजॉय कर रही है और अपने आलोचुको को कोई जवाब नहीं दे रही है क्योंकि प्रियांका चोपरा हमेशा से ही एक मजबूत महिला के तौर पर उभरी है बॉलिवुड की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले